उत्तर प्रदेश के राज्य कर्मचारियों को सरकार ने दिवाली गिफ्ट दिया है। इसकी जानकारी सीएम ऑफिस द्वारा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर साझा की गई।
दीवाली से पहले सरकारी कर्मचारियों को सीएम योगी का एक और तोहफा, डीए में की इतने प्रतिशत की बढ़ोतरी। उत्तर प्रदेश की yogi sarkaar ने राज्य कर्मचारियों को दीवाली पर बोनस के साथ डीए का भी तोहफा दिया है। yogi sarkaar ने राज्य कर्मचारियों के डीए में तीन प्रतिशत का इजाफा किया है। अब महंगाई भत्ता की दर बढ़कर तिरपन प्रतिशत हो गई है। डीए वृद्धि का लाभ जुलाई 2024 से दिया जाएगा। इससे पहले बुधवार को सरकार ने राज्य कर्मचारियों के लिए बोनस की घोषणा की थी। दैनिक जागरण की रिपोर्ट के अनुसार प्रदेश सरकार ने राज्य कर्मचारियों को दीपावली से पहले महंगाई भत्ते डीए में तीन प्रतिशत वृद्धि के रूप में इस माह तीसरा उपहार दिया है। राज्य कर्मचारियों को अक्टूबर माह का वेतन अब बढ़े हुए डीए के साथ मिलेगा। पेंशनरों को महंगाई राहत डीआर में भी तीन प्रतिशत की वृद्धि की गई है। डीएडीआर वृद्धि का लाभ इस वर्ष जुलाई से दिया जाएगा। वित्त विभाग ने गुरुवार को इस संबंध में शासनादेश जारी कर दिया है। दीपावली से पहले ही राज्य कर्मचारियों को वेतन और बोनस देने की घोषणा पहले ही की जा चुकी है। अपर मुख्य सचिव वित्त दीपक कुमार की ओर से जारी शासनादेश में केंद्र सरकार द्वारा 21 अक्टूबर को लिए गए निर्णय का उल्लेख करते हुए डीए में वृद्धि की घोषणा की गई है। वित्त विभाग ने सभी राज्य कर्मचारियों, सहायता प्राप्त शिक्षण एवं प्राविधिक शिक्षण संस्थाओं, शहरी स्थानीय निकाय के नियमित व पूर्णकालिक कर्मचारियों, कार्य प्रभारित कर्मचारियों और यूजीसी वेतनमान में कार्यरत पदधारकों को एक जुलाई से संशोधित दरों पर महंगाई भत्ते की स्वीकृति प्रदान की है। इसके साथ ही महंगाई भत्ता की दर बढ़कर तिरपन प्रतिशत हो जाएगी। यह भी साफ किया गया है कि बढ़े हुए डीए का भुगतान नियमित वेतन के साथ 30 अक्टूबर तक नकद किया जाएगा। आदेश में कहा गया है कि जिन कर्मचारियों की सेवाएं शासनादेश जारी होने से पूर्व समाप्त हो गई हैं या जो कर्मचारी सेवानिवृत्त हो गए हों अथवा छह माह के अंदर सेवानिवृत्त होने वाले हों, उन्हें देय महंगाई भत्ता के बकाया की संपूर्ण धनराशि का भुगतान नकद किया जाएगा। राज्य कर्मियों को वर्ष 2023 से 24 के लिए 30 दिनों की परिलब्धियों के बराबर बोनस दिया जाएगा। प्रत्येक कर्मचारी को 6,908 रुपये बोनस मिलेगा। इस धनराशि का 75 प्रतिशत हिस्सा कर्मचारियों के भविष्य निधि जीपीएफ खाते में जाएगा, जबकि 25 प्रतिशत यानी एक सौ सत्ताईस रुपये का नकद भुगतान किया जाएगा। जो कर्मचारी जीपीएफ का सदस्य नहीं है, उसे यह धनराशि राष्ट्रीय बचत पत्र के रूप में या फिर पीपीएफ में जमा की जाएगी। इस माह वेतन के साथ ही राज्य कर्मियों को बोनस देने पर 1022 करोड़ रुपए का अतिरिक्त वित्तीय भार सरकार पर आएगा। अपर मुख्य सचिव वित्त दीपक कुमार की ओर से जारी शासनादेश के अनुसार बोनस चार हजार आठ सौ रुपये तक ग्रेड वेतन पाने वाले ऐसे सभी पूर्णकालिक अराजपत्रित कर्मचारियों, राजकीय विभागों के कार्य प्रभारित कर्मचारियों, सहायता प्राप्त शिक्षण व प्राविधिक शिक्षण संस्थाओं, स्थानीय निकायों और जिला पंचायतों के कर्मचारी जिन्होंने 31 मार्च 2024 तक एक वर्ष की लगातार सेवा पूरी की हो, जिन्हें वर्ष 2023 से 24 में किसी विभागीय अनुशासनिक कार्यवाही या आपराधिक मुकदमे में दंड दिया गया हो, उन्हें बोनस नहीं मिलेगा। तो अगर आप भी बोनस के के हकदार हैं तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। धन्यवाद।